नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों J R F 2021 Hindi की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई दो हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे थे और इसमें हम भक्तिकाल के बारे में पढ़ रहे हैं और भक्तिकाल के लगभग हम आखिरी पड़ाव में पहुंच चुके हैं, क्योंकि इससे पहले हमने देखिए कृष्ण काव्य, हमने जो राम काव्य के बारे में पढ़ लिया था और इसके अलावा जो अन्य चीज़ें भी भक्तिकाल के अंतर्गत आती थीं, चाहे आपका निर्गुण संत काव्य हो, चाहे आपका सूफी काव्य हो, वो सब हमने discuss कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर इकाई दो के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसे चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो आज हम पढ़ेंगे देखिए ये है भक्तिकालीन गौण काव्य। हालांकि हम भक्तिकालीन गौण काव्य में जो अकबरी दरबार का काव्य था उसके बारे में विस्तार से पीछे वाले लेक्चर में discuss कर चुके हैं और उसके जो प्रमुख कवि कौन हैं, रहीम हैं, उनके बारे में हमने विस्तार से बात की हुई है। इसके अलावा देखिए जो अन्य भक्तिकालीन गौण काव्य कृतियां हैं उनके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो देख लेते हैं कि कौन-कौन सी वो भक्तिकालीन गौण काव्य है जो हमें आज क्लियर करना है। सबसे पहले अगर हम बात करें गौण काव्य की, देखिए भक्तिकाल के अलावा कुछ अन्य प्रवृत्तियां है ना, भक्ति के अलावा भक्तिकाल में देखिए अन्य प्रवृत्तियों की रचनाएं भी रची गई हैं, जिनमें से प्रमुख अकबरी दरबार का काव्य, Veer kavya, Charit kavya, Niti kavya और Riti kavya प्रमुख हैं। तो ये चीज़ें भी हमने इसमें देखनी है। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि गौण काव्य इनको क्यों कहा गया है। देखिए अधिकतर जो रचनाएं भक्तिकाल में रची गई वो कौन सी थी, कैसी थी, भक्ति की थी, इसीलिए इसका नाम भक्तिकाल पड़ा। लेकिन कोई भी प्रवृत्ति एक साथ या एकदम से ख़त्म नहीं होती है। हम देखते हैं कि आदिकाल में बहुत सारी प्रवृत्तियां थी, जैसे उसमें वीरता का वर्णन देखने को मिलता है हमें, ठीक है। और उसके बाद आपका दूसरा है किसी के चरित्र की बात की जाती है, जो जैन आपके जैन काव्यधारा में हम ये चीज़ देखते हैं। Niti kavya और Riti kavya ये कुछ एक अलग रचनाएं हैं, ये आगे वाली हैं। जैसे मान लीजिए कि जो रीति काल है वो भक्तिकाल का उत्तरावस्था है, ठीक है, कि बाद की अवस्था है। तो ये सारी चीज़ें भी भक्तिकाल में थोड़ी-थोड़ी देखने को मिल चुकी थीं। देखिए अकबर सॉरी जो आपका Veer kavya है वो क्यों है, क्योंकि पहले जो है वीर रसात्मक जो रचनाएं रची जाती थीं। और Niti kavya क्यों है, क्योंकि वहाँ से एक तरीके से शुरुआत होने वाली थी रीति काल की। तो इन प्रवृत्तियों का आना भी भक्ति काल में लाजमी था और इनका वर्णन भी यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो जो प्रमुख गौण प्रवृत्तियाँ हैं या गौण काव्य हैं वो भी हमें देखना ज़रूरी हो जाता है। कई बार परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। गौण काव्य में जो प्रमुख चीज़ें थी देखिए वो भी आपको मैं बताने जा रहा हूँ। इस पे हम सबसे पहले देखें देखेंगे Veer kavya. तो देखिए Veer kavya का मतलब है राजाश्रय में लिखित काव्य।
आप देखते हैं भक्तिकाल से पहले आदिकाल में जो रचनाएं रची गई थी वो कैसी थी? वीर रसात्मक रचनाएं रची थी। जब हम आदिकाल की विशेषताओं के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पर हमने विस्तार से जाना कि जो आदिकाल में रचनाएं रच रही थी उसमें साहित्यकार या रचनाकार क्या कर रहे थे, अपने आश्रयदाताओं की प्रशंसा कर रहे थे, बढ़ा चढ़ाकर उनके बारे में लिख रहे थे। ठीक है, उसमें श्रृंगार रस हालांकि था लेकिन उतनी मात्रा नहीं थी जितना वीर रस का उसमें आधिक्य था। तो ये प्रवृत्ति आपको भक्तिकाल में भी थोड़ी बहुत देखने को मिलती है। ठीक है ना, तो इसीलिए इसको नाम क्या दिया, राजाश्रय में लिखित काव्य दिया जाता है। ठीक है, इसके अलावा देखिए प्रमुख जो Veer kavya के कवि हुए हैं वो कौन-कौन से हुए हैं। तो हालांकि पीछे वाले लेक्चर में मैंने विस्तार से तो नहीं, ऐसे रैंडमली आपको बता, बता दिया था कि कौन-कौन से जो कवि हैं वो वीर रसात्मक हैं। तो इसमें सबसे पहले देखिए Veer kavya में आते हैं आपके श्रीधर, फिर आएंगे नल्ह सिंह, फिर दयाराम, फिर दुरसाजी आढ़ा, कुंभकर्ण और न्यामत खां जान। तो ये अलग अलग Veer kavya के कवि हुए हैं। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में जान लेते हैं कि जो Veer kavya के प्रमुख कवि हुए हैं उनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं। सबसे पहला इसमें जो नाम था देखिए वो था श्रीधर का। हालांकि श्रीधर के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में थोड़ा बहुत जान लिया था। इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो है रणमल छंद। तो रणमल छंद में देखिए इन्होंने कहाँ के राजा का वर्णन किया है, इसमें ये ईडर के राजा थे, है ना। राजा रणमल राठौर के आश्रय में रहकर 1400 ईस्वी के लगभग रणमल छंद की रचना इन्होंने की थी। किसने? श्रीधर ने। ठीक है, और इसमें कितने छंद उपलब्ध होते हैं? 70 छंद उपलब्ध हैं। और ये बात किसने कही है? जो आपका देखिए डॉक्टर दशरथ शर्मा द्वारा जो संपादित पुस्तक है रास और रासान्वयी काव्य, इसमें इन्होंने ये चीज़ कही है। ठीक है, और रणमल ने इसमें क्या किया था कि 1390 में, 1390 में पाटन के सूबेदार जफर खां को युद्ध में पराजित किया था और इसी चीज़ का वर्णन हमें देखने को मिलता है आपका रणमल छंद में। ठीक है, हो सकता है इसके बारे में थोड़ी चीज़ें पूछी जाएं या श्रीधर किस काव्य के अंतर्गत आते हैं, आपको विकल्प में Veer kavya, आपको Niti kavya, Riti kavya या फिर अकबरी दरबार के काव्य में पूछा जा सकता है। तो आपको ये चीज़ थोड़ी बहुत पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम इसकी भाषा शैली की बात करें तो देखिए भाषा शैली ओजपूर्ण है इसकी, वीर रसात्मक है और ये चीज़ें इसमें सुंदरता से बताई गई हैं। ठीक है, ओज और वीर रस तो ज़रूरी है किस काव्य के लिए? वीर काव्य के लिए। ठीक है, तो रणमल छंद में ये चीज़ें वर्णित हैं। क्लियर है, इतनी का चीज़ें आपने याद रखनी है। दूसरे जो महत्वपूर्ण इसके रचनाकार हैं देखिए वो है नल्ह सिंह। इनकी जो प्रमुख कृति है वो है विजयपाल रासो। तो विजयपाल रासो में कितने छंद हैं देखिए 42 छंद इसमें उपलब्ध मिलते हैं।
लेकिन इसका जो रचना काल है देखिए वो संदिग्ध माना जाता है, उसकी कोई ऐसा नहीं है कि निश्चित किसी समय अवधि में इसको लिखा गया हो। हालांकि मिश्र बंधु इसको मानते हैं कि ये तेरह सौ के आसपास की रचना है, लेकिन बाद के विद्वानों ने इसको कब माना है कि ये सोलहवीं शताब्दी की रचना इसको माना है। तो इसका कोई निश्चित आपको इसकी डेट नहीं मिलेगी कि नल्ला सिंह का जो विजयपाल रासो है ये कब है। हालांकि सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की जो पुस्तक है देखिए उसमें इसकी जो रचना काल बताया गया है वो पंद्रह सौ तैंतालीस ठहराया गया है। मतलब जो लोग सोलहवीं शताब्दी मानते हैं उसको इन्होंने सही माना है नल्हा सिंह की रचना विजयपाल रासो को। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए ये जो रचना है राव जैतसी रासो, तो ये रचना क्या है, इसके जो रचनाकार हैं उनका इसमें जिक्र नहीं मिलता कि ये किसकी रचना है। तो देखिए ये चीज़ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती है, हो सकता है पूछा ये जाए कि Veer kavya की कौन सी रचना ऐसा ऐसी है जिसके रचनाकार अज्ञात हैं। तो आपको विकल्प में हो सकता है दे दिया जाए रणमल छंद, विजयपाल रासो या फिर आपका विरुद्ध छिहत्तरी। ठीक है, तो आपने क्या करना है, राज राव जैतसी रासो करना है। तो देखिए जो आपकी ये रचना है देखिए राव जैतसी रासो, इसमें किसका वर्णन है, तो इसमें जो राव जैतसी हुए हैं देखिए और उनके और कामरान के युद्ध का वर्णन इसमें देखने को मिलता है। तो ये जो राव जैतसी थे ये कहाँ के थे, ये बीकानेर के राजा थे और सम्राट हुमायूं के भाई कामरान के युद्ध का इसमें वर्णन किया गया है। तो देखिए जो दूसरे कामरान बताए जाते हैं जिनके साथ इनका युद्ध हुआ था वो कौन थे, वो हुमायूं के भाई माने जाते हैं। तो इसी चीज़ का वर्णन इसमें किया गया इन्होंने और इसमें राव जैतसी के विजय हुई थी। ठीक है, हुमायूं का जो भाई कामरान था वो इसमें हार गया था और इसका भी रचना काल कब माना जाता है, देखिए पंद्रह सौ तैंतालीस के आसपास माना जाता है और इसमें नब्बे छंद हैं। ठीक है, तो ये कुछ एक चीज़ें हैं राव जैतसी रासो के बारे में। हालांकि इसके रचनाकार के बारे में कोई निश्चित जानकारी मालूम नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है कि इसमें युद्ध किस किस के बीच में हुआ था, आपका राव जैतसी और कामरान के बीच में। ठीक है, नब्बे इसमें छंद है और अज्ञात इसके कवि हैं। नेक्स्ट है देखिए अब वीर काव्य के जो कवि हैं अगले वो हैं दुरसाजी आढ़ा। इनकी जो रचना है देखिए, इनकी रचना का नाम है विरुद्ध छिहत्तरी और इसमें दोहा छंद का प्रयोग हुआ है। तो ये किसकी है, दुरसाजी आढ़ा की रचना है विरुद्ध छिहत्तरी, इसमें छिहत्तर दोहे हैं। ठीक है, और इसीलिए इसको क्या कहा गया है, विरुद्ध छिहत्तरी, दुरसाजी आढ़ा इसके रचनाकाल हैं। क्लियर है दोस्तों, तो ये हो गई बात आपके वीर काव्य के प्रमुख कवियों की। इसके अलावा कुछ अन्य जो कवि हुए हैं देखिए वीर रसात्मक या वीर काव्य के कवि, वो कौन-कौन से हैं ये चीज़ भी हम जान लेते हैं। अगला जो महत्वपूर्ण नाम है देखिए ये है दयाराम और इनका दूसरा नाम क्या था, दयाल कवि के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो इन्होंने देखिए 1624 में राणा रासो नामक ग्रंथ की रचना की है। तो देखिए ये इनका महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है राणा रासो, दयाराम इनका नाम था। और ये रचना कब मानी जाती है? हालांकि 1624 है, लेकिन डॉक्टर नगेंद्र की पुस्तक में इसका जो सही समय माना जाता है वो 1618 के आसपास है, लेकिन जो सर्वमान्य मत है वो 1624 होगा। ठीक है, तो राणा रासो की रचना कब है? 1624 में माना जाता है। और इसमें सिसोदिया कुल के जो प्रमुख राजा हैं, देखिए चाहे कुंभा हो गए, उदय सिंह हो गए, प्रताप सिंह, अमर सिंह, इनके युद्धों और उनकी वीरताओं का वर्णन देखने को मिलता है। कौन से राजा? आपके सिसोदिया कुल के प्रमुख राजा। ये चीज़ आपने याद रखना है। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि सिसोदिया कुल के राजाओं के युद्धों का वर्णन किस रचना में मिलता है, तो ये है आपका राणा रासो में। ठीक है, और राणा रासो के रचयिता कौन है? ये है आपके दयाराम अथवा दयाल कवि। इस तरीके से भी आपने याद रखना है कि इस तरीके से पूछा जा सकता है कि दयाल कवि किसका नाम है, तो ये दयाराम का ही नाम है। अगले जो कवि हुए हैं देखिए ये हैं कुंभकर्ण, और कुंभकर्ण आपके रामायण वाले नहीं हैं, ये कुछ अलग ही कुंभकर्ण हैं। और इनकी जो रचना है देखिए ये है रतन रासो, ये भी 1624 के आसपास मानी जाती है। ठीक है, तो ये थी अगली महत्वपूर्ण कृति, है ना। तो इसमें देखिए इन्होंने क्या किया है, कुंभकर्ण कृत, कृत जो रतन रासो है, इसमें रतलाम के जो महाराजा रतन सिंह है उनकी प्रशस्ति का वर्णन इसमें देखने को मिलता है। और इसकी भाषा जो है वो है डिंगल भाषा। क्लियर है। अगला नाम है नियामत खां जान, और नियामत खां जान ये आपके Riti kavya के अंतर्गत भी आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इनको Veer kavya में इनकी जो रचना है देखिए ये है क्याम खां रासो, 1634 में इन्होंने इसको लिखा था। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। तो ये तो हो गए आपके Veer kavya के जो प्रमुख कवि कौन-कौन थे और इनकी रचनाएं कौन-कौन थी। अब हम देख लेते हैं इसके बाद जो आपका भक्तिकालीन प्रबंधात्मक Charit kavya है या जिसमें चरित्र का किसी का वर्णन किया गया है वो कौन-कौन सी है, वो रचनाओं के बारे में, उन रचनाओं के बारे में भी जान लेते हैं। हालांकि इससे पहले हमने जो आदिकाल के बारे में जब पढ़ रहे थे तो जैन साहित्य के अंतर्गत हमने पढ़ा था कि जो Charit kavya है वो वहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें भक्तिकाल में, तो भक्तिकाल में जो प्रबंधात्मक चरित काव्य लिखे गए हैं, देखिए ये चीज़ हम पीछे वाले लेक्चर में भी discuss कर गए थे कि सुधारू अग्रवाल को ही इसमें क्या माना जाता है, जो आपका प्रथम इनको पौराणिक प्रबंध काव्य के रचयिता माना जाते हैं। और इनकी जो प्रथम कृति मानी जाती है देखिए ये कौन सी है, प्रद्युम्न चरित, तेरह सौ चौवन ईस्वी में ही इसको इन्होंने लिख डाला था। और ये आती है आपकी भक्तिकालीन प्रबंधात्मक चरित काव्य के अंतर्गत, और ये हिंदी की प्रथम पौराणिक प्रबंध काव्य कृति मानी जाती है। ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है, इसको हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए तो आपने इसको याद रखना है। ठीक है, प्रबंधात्मक चरित काव्य क्या है ये हम अच्छे से पहले ही आपको बता चुके हैं। दूसरी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए ये है शालिभद्र सूरी की पंच पांडव चरित्रास। इसमें पांडवों के चरित्र का जो है वर्णन देखने को मिलता है। ठीक है, तो इसको आपने इस तरीके से याद रखना है, ठीक है। शालिभद्र सूरी इसके रचनाकार हैं। इसके बारे में भी हम पीछे वाले लेक्चर में विस्तार से थोड़ा सा बता चुके हैं आपको कि इसमें पूरी चीज़ क्या है। हालांकि पांडवों की जो पौराणिक कथा पर आधारित ही यह है, क्या आपका जैन काव्य ही माना जाता है इसको, ठीक है। और पंद्रह सर्ग इसमें माने जाते हैं, क्लियर है। इसके अलावा जो यहाँ पर देखिए दूसरी चीज़ है अज्ञात कवि गौतम रास, इनकी एक रचना है देखिए प्रबंधात्मक चरित काव्य के अंतर्गत आती है गौतम रास। तो इसके जो रचनाकार हैं वो भी क्या है, अज्ञात हैं, उनके बारे में निश्चित जानकारी नहीं है। लेकिन चरित नायक जो हैं देखिए वो कौन है, जैन तीर्थंकर महावीर के पहले गणधर गौतम इसमें चरित के नायक हैं। क्लियर है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। तो देखिए पीछे वाले जो आपका इससे पहले Veer kavya वाला जो रचना थी वो कौन थी, राव जैतसी रासो थी। लेकिन अभी जो रचना है देखिए यह है गौतम रास। तो इन दोनों रचनाओं के रचनाकार क्या हैं, अज्ञात हैं, है ना। तो इसको भी आपने याद रखना है। हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए कि कौन सी दो रचनाएं अज्ञात की हैं या कौन सी दो रचनाएं फलाने कवि की हैं, तो वो हमें याद होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए जाखू मणियार, अगले जो प्रबंधात्मक चरित काव्यकार हैं, इसमें आपके ब्रजभाषा में इन्होंने लिखी थी हरिचंद पुराण, ठीक है। तो ये इनकी प्रमुख कृति मानी जाती है। इसका जो रचना वर्ष है देखिए ये तेरह सौ छियानवे के आसपास माना जाता है। इसमें इन्होंने राजा हरिश्चंद्र की जो पौराणिक कथा है उसका चरित्र चित्रण किया है, ठीक है। देखिए हरिचंद्र पुराण से ही सीधा सा मतलब निकल जाता है कि राजा हरिश्चंद्र थे जो सत्यवादी थे, उनका इन्होंने इसमें चरित्र चित्रण किया है, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। और भाषा की बात करें तो ये अपभ्रंश, इसमें अपभ्रंश की झलक मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए देवप्रभ, तो इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है वो है कुमारपाल रासो, ठीक है। तो ये भी आपकी किस में आती है देखिए प्रबंधात्मक चरित काव्य में मानी जाती है। और ये भी आपकी जैन रास काव्य तथा वीर प्रशस्तिपूर्वक जो रासो थे उनकी प्रवृत्तियों का इसमें समन्वय दिखाया गया है, किसमें, कुमारपाल रासो में। अगला जो महत्वपूर्ण नाम है ये है पद्मनाभ, तो इनकी रचना का नाम है देखिए कान्हड़ दे प्रबंध, ठीक है। तो ये हो गए आपके भक्तिकालीन जो प्रबंधात्मक चरित काव्य हैं उनकी जो प्रमुख कृतियां हैं उसके बारे में बात। अब हम जान लेते हैं भक्तिकालीन जो Niti kavya है या उपदेशात्मक जो काव्य है वो कौन कौन सा रहा है। हालांकि भक्तिकाल में आपको जो नीति की चीज़ें कही गई हैं ये आपको रामचरितमानस वगैरह वगैरह बहुत सारी रचनाओं में देखने को मिलेंगी, लेकिन जो ज़्यादातर पूर्णतः जो नीति के ऊपर ही कृतियाँ लिखी गई हैं उनके ऊपर हम फोकस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए लिख भी दिया है कि भक्तिकाल में नीति काव्य के तीन रूप प्राप्त होते हैं। निर्गुण संत कवियों की रचनाओं में नीति संबंधी पद, देखिए सबसे पहले निर्गुण संत कवि आए, उनकी रचनाओं में नीति के से रिलेटेड कुछ एक पद थे, लेकिन पूर्णतः उन्होंने नीति के ऊपर ही नहीं लिखा, उन्होंने कुछ और चीज़ों के ऊपर भी अपनी लेखनी को उठाया है या अपने जो पद थे वो गाए थे, इस तरीके से ही उन्होंने उसको वर्णित किया है। जो दूसरा रूप है देखिए यह है रामचरितमानस और पद्मावत में नीति संबंधी उपदेश। तो दो महत्वपूर्ण रचनाएं इन्होंने रखी है कि दूसरे नंबर पर कि रामचरितमानस और पद्मावत में भी नीति के कुछ एक उपदेश दिए गए हैं, लेकिन वो पूरी तरह से नीति परक नहीं माने जा सकते। उसमें और चीज़ें भी जैसे श्रृंगारिकता हो गई या फिर आपका आप रामचरितमानस में देखेंगे कि उसमें आपको एक मर्यादा पुरुषोत्तम राम का चरित्र चित्रण देखने को मिल जाता है, तो सारी चीज़ें हैं उसमें, लेकिन नीति पूरी तरीके से उसको नहीं कह सकते कि नीति परक ही काव्य रचा गया है। अब है तीसरा जो देखिए वो जो पूर्णतः नीतिपरक काव्य है उसके बारे में ही हम इसमें फोकस करेंगे कि कौन सा जो है पूर्णतः नीतिपरक काव्य है। तो इसमें सबसे पहला नाम जो हमने लास्ट में कहाँ पर छोड़ा था, पीछे वाले में जो आपका प्रबंधात्मक चरित काव्य में हमने चीज़ एक छोड़ी थी, पद्मनाभ का नाम वहाँ पर आखिर में था। और यहाँ पर पद्मनाभ ने देखिए वीर रसात्मक या फिर आपका प्रबंधात्मक चरित काव्य के अलावा किसमें, भक्तिकालीन नीति काव्य में भी अपना योगदान दिया है। इनकी जो महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है देखिए वो कौन सी है, वो है डूंगर बावनी। और डूंगर बावनी इनकी नीति काव्यात्मक कृति माना जाते जाती है और ये पहली रचना मानी जाती है। ठीक है, ये चीज़ भी आपने रखनी है कि नीति काव्य धारा की जो प्रथम रचना कौन सी है, डूंगर बावनी है और पद्मनाभ इसके रचयिता हैं। ठीक है, तिरपन छप्पय हैं इसमें और सात व्यसन से बचने का इसमें परामर्श दिया गया है। तो देखिए सात व्यसन कौन कौन से हैं जिनसे इन्होंने बचने का परामर्श दिया है। जुआ, मांस भक्षण, सूरापान, सूरा मतलब शराब का पान, ठीक है, और उसके बाद आपके वैश्यागमन, आखेट, चोरी, पर नारी रमण मतलब दूसरी स्त्री के ऊपर बुरी नज़र डालना, ये सारी चीज़ें क्या है, इसके ऊपर इन्होंने बात की है कि ये सब चीज़ें क्या हैं, गलत हैं। तो मतलब देखिए उपदेश दे रहे हैं ना, तो इसीलिए ये नीति परक रचना मानी जाती है। इसके रचनाकार हैं पद्मनाभ। क्लियर है। इसके अलावा अन्य जो भक्तिकालीन नीति काव्यकार हैं देखिए वो कौन कौन से हैं ये जान लेते हैं। सबसे पहला नाम है इसमें ठाकुर सिंह का। ठाकुर सिंह की जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं देखिए कृपण चरित्र और पचेंद्री बेली, ये दो रचनाएं हैं इनकी। ठीक है, इनका जो रचना काल माना जाता है देखिए 1523 और 1526। तो कृपण चरित्र 1523 में और पचेंद्री बेली आपकी कब है, ये 1526 की रचनाएं मानी हैं। ठीक है, तो ये जो दोनों रचनाएं हैं ये हस्तलिखित प्रतियां इनकी ही मिलती हैं जो मुंबई के दिगंबर मंदिर और जयपुर के वधीचंद मंदिर में सुरक्षित हैं। ठीक है, तो ये किसकी रचनाएं हैं, ठाकुर सिंह की हैं। इसके बाद जो दूसरे रचनाकार हैं देखिए इसमें ये छीहल हैं। तो देखिए ये जो भी रचनाकार अभी हम पढ़ रहे हैं, आप देखेंगे जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास किसका है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। उन्होंने इनको किस में रखा है, इन्होंने रखा है इनको आपके फुटकल जो रचनाकार हैं उनमें। ठीक है, फुटकल रचनाकारों में कौन कौन सी चीज़ें हैं ये हम आपको, मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में बता दूंगा आपको विस्तार से। वहाँ पर भी आप हमारे ग्रुप के साथ ज्वाइन हो सकते हैं। जितनी भी चीज़ हम इस लेक्चर में पढ़ रहे हैं, इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं उनको हम क्विज़ के माध्यम से टेलीग्राम में भी discuss करेंगे। तो आप चाहें हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो देखिए छीहल की जो रचना है पंच सहेली और छीहल बावनी, तो ये इनकी दो रचनाएं मानी जाती हैं। ठीक है, तो पंच सहेली में इन्होंने पांच सहेलियों की बात की हुई है। ठीक है, और आगे है देखिए इसमें आपके जो अगले कवि हैं वो हैं जमाल। तो इनकी दोहावली है, हालांकि इनकी कोई कृति नहीं मिलती है, उसमें सिर्फ इनके दोहे हैं कुछ एक, और उनको जमाल दोहावली के नाम से जाना गया है। और इनको भी हिंदी साहित्य के इतिहास शुक्ल वाले में स्थान दिया गया है। अगले जो कवि हैं देखिए ये हैं बान कवि, इनकी जो रचना है काली कली चरित्र। तो इसलिए मैं इनको थोड़ा थोड़ा बता रहा हूँ क्योंकि इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है परीक्षा से उपयोगी, लेकिन आपको कई बार पूछ लिया जाता है कि ये किसके अंतर्गत आते हैं, Niti kavya, Riti kavya या आपका Veer kavya के अंतर्गत, तो आपने इनको एक बार याद रख लेना है। इसके अलावा वाजिद हैं देखिए, कुशल वीर हैं, इनकी रचनाओं को आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर आप इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो चलिए इसके बाद अब हम देख लेते हैं आखिरी जो आपका भक्तिकालीन Niti kavya है वो कौन-कौन से हैं। इसमें Niti kavya के अगले जो कवि हैं देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण नाम है वो है बनारसी दास जैन का। बनारसी दास जैन वही जिन्होंने पहली आत्मकथा लिखी थी 1641 में, अर्धकथानक। इसके अलावा देखिए इन्होंने नवरस पदावली, समयसार नाटक, बनारसी विलास और भाषा सुक्तिवली, सुक्ति मुक्तावली, ये चीज़ें भी, ये रचनाएं भी इनकी आती हैं। ये किसके अंतर्गत आती हैं? सब के सब आपके Niti kavya के अंतर्गत मानी जाती हैं। ठीक है, और बनारसी दास जैन को भी फुटकल कवियों में स्थान दिया है शुक्ल जी ने। क्लियर है, ये यहाँ से आपने याद रखना है। आगे है देखिए राजसमुद्र, तो इनके जो रचना है शालिभद्र चौपाई, गज गजसु कमाल चौपाई, प्रश्नोत्तरी रत्नमाला, करम बतीसी, शील बतीसी और बालाबोध। तो ये कुछ एक रचनाएं हैं जो भक्तिकालीन Niti kavya के अंतर्गत आती हैं। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। आखिरी जो अब हम देख लेते हैं देखिए भक्तिकालीन जो Riti kavya है वो कौन-कौन से काव्यकार माने जाते हैं। तो देखिए भक्तिकालीन Riti kavya के अंतर्गत सबसे पहला जो नाम आता है वो है आपका कृपाराम। ठीक है, वही कृपाराम जिनकी रचना है हित तरंगिणी, और यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थी गलत कर बैठते हैं, हित तरंगिणी और हिम तरंगिणी में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है। तो हिम तरंगिणी किसकी है? ये माखनलाल चतुर्वेदी की है, और हिम किरीटनी भी उन्हीं की है। लेकिन यहाँ पर हित तरंगिणी पूछा है। देखिए हित किस, हित की बात किसने की है? ये की है कृपाराम ने। और रचनाकाल की दृष्टि से इन्हें ही प्रथम कवि माना जाता है। आ, कौन सा?
भक्तिकालीन रीति काव्य का या रीति काव्य का ही इनको पहला कवि माना जाता है। ठीक है, आगे हम रीतिकाल के बारे में जब विस्तार से पढ़ेंगे वहाँ पर हम जानेंगे कि किसने किसको रीतिकाल का प्रवर्तक माना है। अगर हम रचनाकाल की दृष्टि से देखें तो कृपाराम को ही पहला जो है माना जाता है रीतिकालीन कवि। और इनकी जो हित तरंगिणी है देखिए ये पांच तरंगों में विभक्त है। ठीक है, अगले जो कवि हैं देखिए ये हैं बलभद्र मिश्र। इनकी जो रचना है शिखनक या नक्शिक, फिर आपका बलभद्री व्याकरण, गोवर्धन सतसई, हनुमान नाटक और दूषण विचार। यहाँ पर ये वाली जो रचना है देखिए हनुमान नाटक, ये किसकी है? ये हृदय राम की भी रचना है, जो आपके राम भक्त कवि हैं उनकी रचना का नाम भी हनुमान नाटक है। लेकिन यहाँ पर बलभद्र मिश्र ने भी इसको रीति काव्य के अंतर्गत स्थान दिया है और इसी शीर्षक से इन्होंने रचना रची है। ठीक है, मोहनलाल मिश्र, तो इनकी रचना का नाम है श्रृंगार सार और ये पंद्रह सौ नवासी में इन्होंने लिखी है। अगले जो महत्वपूर्ण कवि हैं देखिए मुबारक हैं और इनको भी शुक्ल ने स्थान दिया है अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में। इनकी जो दो रचनाएं हैं देखिए इनके बारे में कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि तिलक शतक और अलक शतक ये रचनाएं किसकी हैं। तो ये रचनाएं किसकी हैं देखिए ये हैं आपके मुबारक की। ठीक है, तो इसके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी होना चाहिए। यहाँ से ज़्यादा डीप आपको नहीं पूछा जाएगा, सिंपली इतना ही है कि ये रचनाएं किसकी हैं, इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत चीज़ें पता होनी चाहिए। अगले जो महत्वपूर्ण कवि हैं देखिए ये हैं सुंदर कविराम और इनकी रचना भी इनके नाम के अनुरूप ही है, सुंदर श्रृंगार 1631 में इसको लिखा था। आखिरी जो कवि हैं देखिए न्यामत खानजान, इनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं और यहाँ पर इन्होंने आपकी जो रीति काव्य के अंतर्गत भी कुछ एक रचनाएं रखी हैं, जैसे रसकोश हो गया, कली कवि वल्लभ हो गया, सिंगार तिलक सोलह सौ बावन होगी और रसमंजरी। तो इन्होंने भी देखिए रसमंजरी शीर्षक से नंददास जी ने लिखा था और इन्होंने भी सोलह सौ बावन में रसमंजरी शीर्षक से एक रचना लिखी है जो रीति काव्य के अंतर्गत आती हैं। तो ये थे भक्तिकालीन गौण काव्य कृतियाँ कि कौन कौन से गौण काव्य कृतियाँ हैं या काव्य प्रवृत्तियां हैं, चाहे आपका Riti kavya हो चाहे आपका Veer kavya हो, वो सारी चीज़ें जो जो प्रमुख रचनाएं थी वो मैंने आपको बता दी है। अगर आपको कहीं पर भी कुछ एक डॉट्स लग रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।